नमस्कार दोस्तों, वन इंडिया में मैं प्रशांत आप सभी का स्वागत करता हूं। भारत और इंग्लैंड के बीच चार मैचों की सीरीज का पहला मैच चेन्नई में खेला जा रहा है। मैच के तीसरे दिन इंग्लैंड ने 578 रन अपनी पहली पारी में बनाए। इसके बाद बल्लेबाजी करने उतरी भारतीय टीम की शुरुआत अच्छी नहीं रही थी और लगातार अंतराल पर team india के विकेट गिरते चले जा रहे थे। तिहत्तर रन पर team india के चार विकेट गिर चुके थे, लेकिन इसके बाद Cheteshwar Pujara और rishabh pant के बीच पांचवें विकेट के लिए 119 रनों की साझेदारी हुई और दोनों ने team india को जैसे संकट से उबार लिया था। लेकिन तिहत्तर रन बनाकर Cheteshwar Pujara ने अपना विकेट गंवा दिया, लेकिन rishabh pant एक छोर पर टिके हुए थे और काफी तेजी से अपने टेस्ट शतक की ओर भी बढ़ते हुए नजर आ रहे थे। लेकिन एक बार फिर rishabh pant नर्वस नाइन्टीज का शिकार हो गए। जी हाँ, अट्ठासी गेंदों पर इक्यानवे रन बनाकर rishabh pant एक बड़ा शॉट लगाने के चक्कर में गच्चा खा गए और डॉम बेस ने जैक लीच के हाथों उन्हें कैच आउट कराकर उनकी ताबड़तोड़ पारी का अंत कर दिया। rishabh pant अट्ठासी गेंदों पर इक्यानवे रन बनाकर पारी के संतानवे ओवर में आउट हुए। इस दौरान उन्होंने नौ चौके और पांच बड़े छक्के ठोके। rishabh pant ने इस दौरान 103 की स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी की। पुजारा और पंत के बीच पांचवें विकेट के लिए बड़ी साझेदारी हुई। पुजारा के आउट हो जाने के बाद पंत ने सुंदर के साथ एक पार्टनरशिप बनाने की कोशिश की थी, लेकिन शतक तक जल्दी पहुंचने की कोशिश में वो एक बड़ा छक्का लगाना चाहते थे, लेकिन वो भारी गलती कर बैठे और अपना विकेट भी गंवा दिया। आपको बता दें, ऑस्ट्रेलिया दौरे के सिडनी टेस्ट के दौरान भी वो अपने शतक से चूके थे, जब नेथन लियोन की गेंद पर बड़ा शॉट लगाकर अपने शतक को पूरा करने की कोशिश में उन्होंने कैच थमा दिया था और एक बार फिर डॉम बेस जैसे ऑफ स्पिनर के सामने वो बड़ा शॉट लगाने के लिए गए और जैक लीच ने एक आसान कैच लपक कर उनकी पारी का अंत कर दिया। आपको बता दें, rishabh pant का विकेट पारी के संतावनवें ओवर में गिरा जब टीम का स्कोर 225 रन था। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। तमाम स्पोर्ट्स अपडेट के लिए बने रहें वन इंडिया के साथ।